हलो फ्रेंस आप सभी का स्वागत हैं फ्रेंस आज हम विज्ञान के पेपर का यहां पे हल देखने वाले हैं फ्रेंस दो हजार चोबिस का जो बूर्ड का एक्जाम होने वाला है इसके लिए यह दो हजार चोबिस का एक प्रकार का वाइरल पेपर है यहाँ पे जितने भी आपको प्रश्न बताएंगे आप सभी को बूर्ड के एक्जाम में मैक्सिमम सवाल देखने के लिए मिलेगा तो आप इस पेपर का संपूर हल जरूर देखिएगा फ्रेंस देखिए जो पेपर का सेट है आपका एके है ठीक है अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहता है कि समय दिया रहता है आपको पहले लिखा रहेगा पेपर में यहाँ पेपर समय आपका समय कितना रहेगा तीन गंटा पंदरे मिट का समय मिलता है पेपर को हल करने के लिए और जो इसका पुढांक रहता है, टोटल सत्तर नंबर का रहता है, यहाँ पे आपको नोट दे दिये जाता है, कि आपको यहाँ पे कुछ निर्देश दिया जाता है, उस निर्देश को आप जरूर देख लीजिएगा, जैसे देखें, यहाँ पे 15 मिनट जो होता है, पर इच खंड बाव में भाजित होगा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से पढ़ लेजएगा, कितने खंड है, कितने उपभाग है, कितने प्रशन आपको करना है, आपको यहीं पे सब निर्देश में बता दिया जाता है, इसलिए निर्देश आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी यहाँ पे जो निर्देश दिया गया है, यही सेम टू सेम निर्देश आप जब पेपर देने जाएंगे तो आपको यहीं निर्देश देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे दूसरा निर्देश क्या है, आपको कि खंड और खंड बाव में तीन उपभाग होंगे, जैसे व आपको सिर्फ OMR सीट भरना रहता है, ठीक है, अब देखी OMR सीट पर आप यदि एक बार उत्तर दे देते हैं, तो उत्तर देने के बाद उस पे न एरेजर का प्रियोग कर सकते हैं, न उससे आप काट सकते हैं, न वाइटनर का, यानि आप एक बार OMR सीट भर देंगे, तो परतेक प्रस्न के जो सम्मुक उसके अंक निर्धारित किया गया है, यानि कि कौन सा प्रस्न कितने अंक का है, वो आपको उसके प्रस्न के सामने आपका लिखा रहता है, आपको अभी देखाएंगे प्रस्न में, ठीक है, खंडबा के परतेक उपभाग के सभी प्रस्न एक स सभी को पता दी हैं आप पहले से जान रहे होंगे तो आप को बोड की एकजाम में निर्देश को समझने में किसी प्रकार का प्राब्लम नहीं होगा चले प्रश्ण को हल करते हैं इसमे आपको भातिक विज्यान के अर्थात फिजिक्स के सभी सवाल आपको मिलेंगे ठीक है पहला प्रश्ण किसी वस्तू का वास्तविक बढ़ा परत्विम बनाने के लिए उसे और दरफण की किस इस्थिति में रखना होगा तो तो दर्पड के दौरा आपको बताना है कि यह वास्तुिक प्रतिभीन यहां पिफ देखें जांडर के अधर चैन्द्र पर सक के बीच में रखेंगे धर पड़ Ride और फोकस में चलिए निचैनल है यहां दियान दिजी आपको वास्तविक प्रतिभीम बनाना को वास्तू को के दिरुख में दरपड़ के दुरू और फोकस के बीच रखते हैं तो इस प्रश्न का सही जो प्लापसर सही होगा bound इस प्रश्ण सव्म्ता की अप्रिक्ट नमबर का कि सामने प्रश्म आपको लिखा रहे तो किसी भी लेंस की छमता की 1 काई होती है देखिए आपका मीटर होता है प्रती मीटर होता है प्रती मीटर प्रती सेकेंड होता है तो किसी भी लेंस की छमता को पीस देखाते पीस कल तू क्या होता है यह किसमें होगा आपका मीटर में ठीक है तो यह देखिए लेंस की छमता पी होता है इसका मात्रक दो हो मीटर है प्रती मीटर यहां प्रती मीटर है यहां पर आपसन देख़े सब्सक्राइब अब जरूर्ण ध्यां से देखके आपको देखिए कि प्रकार सभी सवाल जितने भी पेपर करा रहे हैं इन ही सभी पेपरों में से आपके बोर्ड के एक्जाम में सवाल मिलेंगे ठीक है तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि एक श्वेत प्रकास की रड़ जब किसी काज के त्रिकोडी प्रिजम से गुजरती है तब उसके रंगों में अलग-अलग सबसे अधिक वीचलन पूछता था बंऐन है यहाद रखे है भ depiction जबसे अधिक बीचलन होता है आपका बैगम इसे कम olar कि ति इसरा नंबर का सवाल किहा है कि सुर्यं श्वेता प्रतीत होता है सफेद रंह का होता है सुर्यदे के काफी पूर्व में ऐसा कुछ नहीं उसमें लालिमा टाइप दिखाई देता है सुर्यास्त के समय इसमें भी आपको क्या होता है कि आपको लालिमा टाइप दिखाई देता है और सुर्य जब अस्त होता है तभी आपको लालिमा टाइप दिखाई देता है ति यह वह आपसाल सही नहीं हो दो बारा बज़े करीब देखेगे का जब सूर्य अधब उपर रहता है उस समय आप को क्या होता रहता है आप स्वेध सपहेद आपको दिखाई देता है इस प्रश्ट का से जब क्या सी वाल साट करेक्ट हो जाएगा समझा आ गया होगा सूर्य श्वयताप मतलब सफेद रंग का कप परती उत्वता है दो पार के समय दिखाई देता है आपको अगला नंबर पांचवा नंबर के देखिए सवाल क्या है कि किसी विद्दुद चालक का परतिरोध धिमनली खित में से किस पर निर्भर नहीं करता है यहां पर निर्भर नहीं उसका आकार का ऐसा है तो आकार पर निर्भर नहीं करता है यानि कि देखिए इसके लंबाई पर निर्भर कर रहा है चालक के पदाद के घरत्तु पर निर्भर करेगा चालक कान उप्रस काट के छत्रफल पर निर्भर करता है लेकिन परतिरोध कभी भी किस आकार का है उसके आकार पर निर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व कि निमतम 20 कम तथी यानि कि किस करम में पर्तिरव adequately को जोड़ा जाए को सिस्का पर तो समानतर में जोड़ा जाता है समानतर में ऑर जब अधिक कएगा यदि पर्तिर हो कब जोड़ेंak सबसे क इस आप सन्रेवर FREED कर में पूछता है यहां पूछा कुछा परolution प्रतुर्वत नियुनतम का वोगत उसे किस करम में जोड़ेंगे समांतर में चलिए आपसन को देख लेते हैं सभी को समांतर करम में जोड़ा जाएगा इसका सही जब क्या होगा अगले आपसन को देख लिजिए सभी को सेरी करम में जोड़ा जाए यानि जोड़ा जाए इसस what कि विद्धु धारावाई चाला के कारण उतक्पन-चुंबकी-चैत्रे के दिषआ ग्याद करने के लिए निम्नलिखित मेंसे किस नियम की सहायता लिया जाता है यहां पर आपसंद पड़िए फिलेमिंग के दाएं हाथ का नियम या ओम का नियम तो देखें आप के एक विद्धु धारवाई चाला के कर उत्पन्च दृष्टर के दिसाग जियाद करने के लिए निम लिखित में से किस नियम का प्रियोग करते हैं तो फिलेमिंग के बाहर हाथ का नियम प्रियोग करते हैं इसका सही जब क्योंदा बी-वाला अफसन सही हो जाएगा ठीक है चलिए अगले नंबर के question को देखते हैं देखिए आपका अगला उपभाग 2 इस्टार्ट होता ठीक है जिसमें आप अठवा नंबर का सवाल है ठीक है अब यहां से रसायन विग्ञान के सभी सवाल प्रारंब होते हैं ठीक है अब बहुते ही विग्ञान के सभी प्राश्न उ होगता है है कि आप सभी को पता तहीं कि नीसे नंबर के सवाल को देखते हैं नौ नमबर निम्रे वारे बता है कि इलकेन का यहातल है के इस एक बन इस लगा रहता है ग Cert KO कर लाएंगा गिसे में ट्रिपल रभानलोगा यहां से पूछें अब इस सॉवालों देखिए कि कौन सा आपका डवल करल देखी हैं फर दुछ सिछा कर साइब क्या होगा दुएवल आपशंड पसा देखिए आपका क्या है और यह है आपका lkai ने ठीके समझ में आगया होगा इस सवाल को आप जरूर जैसे बता है इस प्रकास से आप तयार कर लिजिए अगला सवाल देखें दस्वा नंबर का क्या है आपका एक विलियन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका pH मान होगा आपको pH मान बताना है देखिए आप क्या है कि एक विलियन लाल लिटमस को कैसा कर रहा है नीला कर रहा है जब यह नीला करता है या लिटमस पेपर जो होता है किसी भी लाल विलियन है उसको नीला करता है उसम वो कैसा होता चार होता क्या होता है चार और चार का पिएच मान हमेशा साथ से अधिक होता है क्या होता है साथ से अधिक होता है अब आपसन देखिए साथ से अधिक कहां प्याता है साथ से अधिक है डीवल आपसन है इसका सही जब क्या होगा डीवल आपसन करेक्ट हो है और यह साह से अधिक इृसका पहण हो ठीक है आपको समझ में आ गया होगा अगला देखेक्वा क्या आपका 11 будем के आणो इसमें आबंद हो जाए जाता है एक सा सन्योजी आबंद पाए जाता है ठीक है चले अगले क्वेश्चन को देखते हैं देखे बारा नंबर का जल को जिवाउ रहित बनाने में उप्योगी पदार्त है देखे आप यह कई बार पढ़ा है कि जल को सुद्ध करना या जिवाउ रहित बनाना है तो इसमें कौन स परियोग करते हैं विरंजक चूड परियोग करते हैं ठीक है विरंजक चूड कहेंगे या इसी को और किस नाम से जानते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर के नाम से भी जानते हैं आप घर में परियोग करते हैं आप देखे होंगे जैसे काई रहता है तो इसको साफ करने के लि यह जाए चाहर देकि इस प्राश्ण सभी इंपोर्टेंस सवाल है सब्सक्राइब प्रेशन सही हो जाएगा एक आपसे प्रेशन पूचता है फिलोहें के बार बार पूचता है यह बार बार आपको पताते रहते हैं फुलेम के बारे में में फुलेम जो होता है भोजन का सनवान करन करता है याद रखी के आपके सामेन 15 नंबर का के क्वेश्चन है क्या है और फारे मंडलीξ test में कौनन साब प्योंग की है तो यह Children प्रियोग करने के लिए मंडल ने किया था तिसका सही जब सीवलाप्शन सही हो जाएगा अगले नंबर के सवाल को देखते हैं तेखिए यहां पर इसे कौन मानों में मादा जरान तंत्र का भाग नहीं है यहां पर मानों में नर जरां पाई जैते हैं नर जरान तंत्र होते हैं उसमें सुक्रवाहिका होते हैं मादा जन 170 dm सब्सक्राइब करेक्ट हुआ है अगला नमबर सवाल देखे 17 नमबर का सवाल क्या है कि सोपोसी पोशड के लिए आवस्यक है सो पोश्ड के लिए क्या आवस्यक है जैसे करभन डाख साइड क्लोरुफिल त्रुरिय का प्रकाश इंभे इस सब्सक्राइब कोलरिफिल की भी और शकता परती है करभन्डेक्साइट की भी और स्वुरिक प्रकाश का विद सिसका सही जब घुघ इवल आपसन सही हो जाएगा ठीक है इस प्रस्टन का सही जब क्या वट डीवल आपसन करेक्ट हुआ अगला नंबर का देखिए स्वाल क्या था अंबर का क समझात अंगों का उधार है यह समझात अंग मने आते हैं हमारे दात और हाती के दात हुआ आलू ऐंघस के ऊपर वह अस्तरी भाग यह सब क्या होता है समझात अंगों की उधार अरा एक प्रस्णक시면 का सही कि अलए नमबर के सवाल करेक्ट होगा अगला नमबर का की अलायंगिक जएनन मुकलन द्वारा होता है यानि आप को पता है कि जो उता है ये अगला प्रश्न का सही हो जाएगा ठीक है। अब देखें यहां से स्टार्ट होता है खंडबा से बहुतिक विड्यान के सब्सक्राइब इसमें जितने बीत आपको बता है इन प्रश्नों को आप जरूर तयार कर लीजिए हैं। पहला प्रश्न क्या है कि एक अंयवाहन को देखने के लिए दो मीटर वक्रता त्रिज्या के एक उत्तल दरपड लगा है बाइक के पीछे से आ रहे एक वाहन किस जिसकी दूरी मोटर बाइक से किसी समय चार मीटर की है तो गणना करके बताईए कि उसका परतविम दरपड में कितनी दूरी पर और कहां दिखेगी कि लिए आरेक भी बनाईए देखे टोटल कितने नंबर का है चार नंबर का इस प्रश्ण को आप जरूर तयार कर लिए ठीक है जितने भी प्रश्ण बता रहे हो उ सब्सक्राइब करें देख सकने के लिए उसे किस प्राकृति और किस फोकस दूरी के लेंस का प्रियोग करना होगा कि आरेक भी बनाईए टोटल कितने नंबर का चार नंबर का ठीक है इन प्रश्णों को आप जुरूर तयार कर लिजिए अगला नंबर है कि ओम के नियम क्य है इसकी ब्याख्या संबंदित विद्धुत परिवत बना बना कर कीजिए यह भी बताईए कि एक विद्धुत चाला का परतुरोत किन-किन बातों पर निरभर करता है टोटल चार नंबर का इस इतनी भी प्रश्ण बता रहे हैं आप सभी इन प्रश्णों को आप जरूर त है चित्र बनता है यहाद रखें रखेंगा प्रोपिनल में कितने कार्बन आएंगे तीन कारबन यहाँ क्या हो जाएगा प्रूपे नल का कि भी वी को है कि सी एश ट्री ठीक है इस टूप है सी डव सी डब सी डबल बांड यहाँ डवल बांड बनेगा और यहां पर बाण लिए बन जाएगा यह होता है संरचना सुट्र ठीक किसम्त्र मतलब के कितना होगा यह पर स्थान पर मेथिल होगा जो क्रियात्मक सम्मूह होता है उससे दूसरे स्थान पर क्या होना चाहिए मेथिल होना चाहिए देखिए इसको कैसे सरचना मक्सुत रिखेंगे च ok gotta be show her funeral आप रखेंगे है का यहां जाएगा यहां पीछ अश्त रहाएगा मेथिल होगा सिछ यहां इस दरहाएगा है मैं ती थी हो जाए ओर टू मेठिल पेंटोनोई अम्लक का ये बन जाता सराचनात मक्सूद यहां देखिए प्रोपिन का क्या बने गा प्रोपिन में इन आ रहा है यहां इसमें क्या होगा डबल बांड होगा तो छी एच-डबल बांड च्वी यह होता है प्रोपिन का इसा से रचनानाथ्मक्स्द्र कैसे बनेगा तिए यह बनेगा सीze 3 हैंसी MD- doctor यहां से बताएं इसी रावरी चैंक रख को मेठेगल लिए टोट प्रस्न दाझें टोटल तॲिएक नंबरतो फिन नंबर का प्रश्ण का ठीक है इन प्रश्णों का जिरूर तयार कर लिजिए अगला नंबर के देखिए आपके सामने सवाल क्या है छटवा नंबर का यह ने यमजी एल के तत्तु हैं जिनमें से सन्युजक्ता इलक्टानू की संख्या करमस एक दो तथा तीन है यहां पर आप प्रश्णों को आपका इसे करेंगे जो कि आपको कई बार भी प्रश्ण करा चूके हैं देखिए इसमें छाप्रस्ण पूछाए अपको एक-एक नंबर का है चभवा च्हों छानन लंबर के टोल कितने नंबर प्रश्णाय शान नंबर का है निम्ने लिखत अब क्रियाओं में परते केले संतुलित रसाइनिक समीकर आपको लिखना है यहां पर प्लाश्टर किस प्लाश्टर कोँशं केसा कर Reid can सामोगा तो यह होता है जल किसके साथ जल के साथ क्रिया करें तो आपका जीब सब प्राफ्ट हो जाएगा है आप सभी को करा है आप डेली बार डेली वीडियो ऍंद्रिदीो देखते होंगे विली कर्बोन pc अब ripping यह आप क्रिया करता सरे जिंक आघ साइड बनता है और जिंक सी नेकर किया बनता है यहां से आप कर्बोनेट कर्बोनेटें कर्बो नेट हो जागा ठीक है चलिए अगले प्रश्णों को देखते हैं साथ में अगला प्रश्ण है कि मैगनिसियम प्लस डडडडड मैगनिसियम कुलराइट प्लस हाइड्रोजन आपको अलग होना चाहिए यहां क्या आपका आएगा है यहां पर किसके साथ यह क्रिया करे ठीक है यह इसके साथ क्रिया करेगा तो आपको मैगनिसियम कुलराइट प्लस हाइड्रोजन मिलेगा इसके लाद देखे बेरियम कुलराइट प्लस सल्फियूरिक अम्ल आपस में क्रिया करेगा तो क्या बनेगा बेरियम सल्फेट होता है पहले आपको बेरियम सल्फेट मि बन जाता है इसके लाव देखें सिल्वर नाइट्रेट जब आपस में सोडियुम आयोडाइट के साथ के लिया करता है सोडियुम नाइट्रेट बनता है और साथ में क्या बनता है सिल्वर आयोडाइट हो जाता है क्या आपका व्योजन अभिक्रिया क्या है इसके बारे में बताना है संच्छार और यश्र दुलोपा यह प्रश्ण आराद कीजिएगा अन्नता यह नीचे अथ्वामधियाद इस प्रश्ण को भी कर सकते हैं पर दो दो नंबर का च्छा नंबर इस पर मिलता है चलिए अगले नंबर का जो प्रश्ण है जहां से उभाग तीन है उभाग तीन में क्या होता है कि आपके सभी जीव विज्ञान के सभी प्रश्ण पूछा गया है अगला है कि पूस्व में निसेचन किरिया को पदरिशित करने है तो इस्त्रीकेसर की लंब का नमांगे चित्र बनाईए वरण की जिए टोलण चार नंबर का ठीक है अगले प्रश्ण को देखते हैं साथ में अगला प्रश्ण है कि वनसर रच्ण क्यू आवस्य क्यों कीजिये बिकाव यांनि फ्रान की रचना तो उसकी कारीविदी का वरण करना है टोटल चार नंबर का है अधाव में दिया है क से इमानों के पतर नंट्र का नमांग के ऽित्र बनाए ज़िए जितने भी प्रकार लिए मैंक्सिमिम आप इसी पेपरस से बोड्ट के इक्जाम में देखने के लिए ठीक है जितने भी पेपर आप सभी को करा रहे हैं वह सभी का पेपरों का सॉलुशन आप जरूर देखा कीजिए ठीक है तो फ्रेंज आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास